नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel important MCQ by SANDEEP में। दोस्तों UP TET, CTET, REET, super TET की तैयारी के क्रम में आज हम हिंदी का टॉपिक लेकर आए हैं, लोकोक्ति एवं मुहावरे। दोस्तों, लोकोक्ति एवं मुहावरे के इस वीडियो में सबसे पहले हम कुछ बेसिक चीज़ें लोकोक्ति और मुहावरे के बारे में जानेंगे और उसके बाद उससे संबंधित 35 अति महत्वपूर्ण प्रश्न लोकोक्ति और मुहावरे के आपको हम बताएंगे। अगर आपको उन प्रश्नों में से कोई भी प्रश्न आता है तो नीचे कमेंट में जरूर उसका उत्तर बता दीजिएगा, वरना बाकी मैं तो बता ही दूंगा। शुरू करते हैं आज का वीडियो। वीडियो को शुरू करने से पहले एक निवेदन है, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी का निशान जरूर दबा लीजिए ताकि ऐसे ही वीडियो आपको लगातार मिलते रहें। शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले यहाँ पर हम जान लेते हैं लोकोक्ति और मुहावरे, इन दोनों में डिफरेंस क्या है। देखो, अगर हम परिभाषा की बात करें तो परिभाषा हमारे लिए बिल्कुल भी इम्पोर्टेंट नहीं है। हमारे लिए इम्पोर्टेंट क्या है, सिर्फ हम उसके बारे में चर्चा करें। देखो, कभी-कभी एक क्वेश्चन आ जाता है कि जो मुहावरा है वो किस भाषा का शब्द है, कौन सी भाषा का शब्द है मुहावरा, तो ये अरबी भाषा का शब्द है। याद रखिएगा, एक नंबर में सीधा प्रश्न आता है मुहावरा कौन सी भाषा का शब्द है, तो वो है अरबी भाषा का। और इसका अर्थ क्या है, इसका अर्थ है बातचीत। ठीक है, मुहावरा किस भाषा का शब्द है, अरबी भाषा का। इसका अर्थ क्या है, इसका अर्थ है बातचीत। क्लियर हो गई बात। देखो, लोकोक्ति और मुहावरे हम कह सकते हैं थोड़े से सेम होते हैं, लेकिन इनमें बहुत बड़ा डिफरेंस भी होता है, वो भी आप समझ लीजिए। देखो, जो लोकोक्ति होते हैं, लोकोक्ति सदैव पूर्ण वाक्य होते हैं। ठीक है, लोकोक्ति कैसे होते हैं, पूर्ण वाक्य होते हैं, लेकिन जो मुहावरा होता है वो वाक्यांश होता है। देखो, ये भी आपको समझना जरूरी है, क्योंकि हो सकता है कभी आपके प्रश्न में ऐसे ही प्रश्न आ जाए, लोकोक्ति पूर्ण वाक्य है कि मुहावरा पूर्ण वाक्य है, तो आपको मालूम होना चाहिए लोकोक्ति पूर्ण वाक्य होता है और मुहावरा वाक्यांश होता है। अच्छा, मुहावरा को पहचानने की एक और ट्रिक है, आप कोई भी मुहावरा उठा के देख लो, उसमें आपको अंतिम में ना जरूर लगा मिलेगा। जैसे अगर हम कोई मुहावरा ले लें कि गुड़ गोबर कर देना, देखो लास्ट में ना आ रहा है, ना आ रहा है ना, तो वो मुहावरा हो गया। अपना उल्लू सीधा करना, ना आ रहा है, इसका मतलब ये मुहावरा है। उल्टी गंगा बहना, ना आ रहा है, इसका मतलब ये मुहावरा है। क्लियर हो गई बात। देखो, कुछ चीजें जो इंपॉर्टेंट है सिर्फ उसके बारे में ही चर्चा करेंगे, ज्यादा इधर उधर की बातों पर चर्चा नहीं करेंगे। तो उम्मीद करता हूँ ये छोटी सी जो बेसिक है वो मैंने आपको समझा दिया। अब इससे संबंधित जो 35 हमने प्रश्न आपके लिए निकाले हैं उसके बारे में चर्चा कर लेते हैं।
यहाँ पर जो पहला प्रश्न हमने आपके लिए लिया है, आग बबूला होना, इसका क्या अर्थ है? आपके सामने चार ऑप्शन दे रखे हैं, जलना, क्रोधित होना, धोखा देना या मार डालना। देखो, अगर आपको इसका आंसर आता है नीचे कमेंट में बता दीजिए कि वन का कौन सा आंसर सही। वन का अगर ए आंसर सही है तो वन डैश ए लिख दीजिए कमेंट में। अगर वन का बी सही है तो वन डैश बी लिख दीजिए, और सी सही है तो वन डैश सी, और अगर डी सही है तो वन डैश डी आप लिख दीजिए। मैं समझ जाऊंगा कि आपको आता है या नहीं आता। आग बबूला होना का क्या अर्थ है? तो आग बबूला का अर्थ है कि बहुत ज्यादा क्रोधित हो जाना। ऑप्शन नंबर बी इसका सही हो जाएगा। अंधे की लकड़ी होना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? मूर्ख होना, छड़ी होना, एकमात्र सहारा या फिर कोई नहीं। देखो यहाँ पर अंधे की लकड़ी होना, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है एकमात्र सहारा। मूर्ख होना गलत है, छड़ी होना गलत है। देखो लकड़ी से अगर कोई छड़ी को समझ रहा है तो वो गलत है, ठीक है। इसका सही उत्तर है एकमात्र सहारा। अगला यहाँ पर जो प्रश्न है, अंगूठे पर रखना का अर्थ क्या है? अंगूठे पर रखना, आपके सामने ऑप्शन है परवाह ना करना, परवाह करना, चिंता करना, गिनती करना। अंगूठे पर रखना मतलब उसकी कोई परवाह न करना। जैसे कोई दो लोग बात करते हैं, मैं तुमको अपने अंगूठे पर रखता हूं, तो ये चीज हो गई, मतलब मैं तुम्हारी परवाह नहीं करता हूं। अंगूठे पर रखना मतलब परवाह ना करना। अगला यहाँ पर जो प्रश्न है, आंखों का तारा होना। आंखों का तारा होना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? दुश्मन होना, मित्र होना, प्रिय होना या फिर मित्र नहीं होना। तो आंखों का तारा होना यानी जैसे आपने देखा होगा कोई अपने बहुत ज़्यादा, जैसे बेटा है, बेटी है या माँ है या पिताजी हैं, तो वो बहुत प्रिय होते हैं लोगों को, तो वहाँ पर कहते हैं आंखों का तारा है, ये मेरे आंखों का तारा है। तो यहाँ पर मतलब प्रिय होना, आंखों का तारा होना मतलब प्रिय होना। कपटी मित्र किस मुहावरे का अर्थ है? यानी कोई मुहावरा होता है उसका अर्थ है कपटी मित्र। तो यहाँ पर चार ऑप्शन आपके दे रखे मुहावरों के, तो इनमें बताना है कौन सा मुहावरे का अर्थ है कपटी मित्र। काठ का उल्लू होना, अक्ल का दुश्मन, आस्तीन का सांप या फिर इनमें से कोई नहीं। कपटी मित्र यानी मित्र भी है और वो कपटी है, यानी वो कैसा है? आस्तीन का सांप है, यानी आपके साथ तो रहता है लेकिन आपको हमेशा धोखा देने की फिराक में रहेगा। आगे देखते हैं अगला यहाँ प्रश्न है, धमकाना किस मुहावरे का अर्थ है? अब आपको बताना है ऐसा कौन सा मुहावरा जिसका अर्थ है धमकाना। आग बबूला होना, आंखें दिखाना, आंखें बिछाना, आड़े हाथों लेना। तो धमकाना, आग बबूला होना का मतलब होता है गुस्सा होना, ठीक है। आंखें बिछाने का मतलब है कि अच्छे से स्वागत करना, और आँखें दिखाना, आँखें दिखाना का अर्थ है किसी को धमकाना। आँखें दिखाने का अर्थ है धमकाना। अगला प्रश्न है, ईद का चाँद होना। ईद का चाँद होना, सुंदर होना, शालीन होना, विनम्र होना या कम दिखाई देना। देखो, चाँद होने से क्या लोग अर्थ लगाएँगे? सुंदर होना, लेकिन ये गलत है। शालीन होना गलत है, विनम्र होना गलत है। सात का ऑप्शन नंबर डी सही है, कम दिखाई देना, यानी ईद का चाँद होना, यानी ईद का चाँद जो है ना वो बहुत कम दिखाई देता है। तो यहाँ हम कह सकते हैं ईद का चाँद होना अर्थ कम दिखाई देना। अगला प्रश्न है, आसमान टूट पड़ने का अर्थ क्या है? आसमान टूट पड़ने का अर्थ है मुसीबत आ जाना। अगला प्रश्न है, ऊँट के मुँह में जीरा का क्या अर्थ है? ऊँट के मुँह में जीरा का अर्थ है कि बहुत कम चीज मिलना, अगर किसी को अधिक चीज चाहिए और उसको कम चीज मिलना तो वो हो गया ऊँट के मुँह में जीरा। अगर ऊँट को जीरा खिलाएँगे तो उसके लिए बिल्कुल भी बहुत कम है। तो यहाँ पर आपके सामने ऑप्शन देखिए, अधिक खाने वाले को कम खुराक, यानी ऊँट के मुँह में जीरा, यानी कोई ज्यादा खाता है उसको आपने कम खाना दिया हुआ है। अगला है, उड़ती चिड़िया के पंख गिनना का सही अर्थ क्या है? उड़ती चिड़िया के पंख गिनना, होशियार होना, अनुभव होना, मतलबी होना या फिर मूर्ख होना। तो यहाँ पर उड़ती चिड़िया के पंख गिनना मतलब बहुत होशियार होना। कान का कच्चा होना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? निरक्षर होना, बहरा होना, सुनी बात पर तुरंत यकीन कर लेना, उपयुक्त में से कोई नहीं। देखो, अगर कान का कच्चा है कोई व्यक्ति तो क्या करेगा? कहीं भी कुछ भी बात सुन लेगा और तुरंत यकीन कर लेगा। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला यहाँ पर जो प्रश्न है, कान काटना मुहावरे का अर्थ क्या है? कान काटना, कटघना होना, चतुर होना, मूर्ख होना, विनम्र होना। तो यहाँ पर क्या होगा? कान काटना, उसका मतलब है चतुर होना। कान खड़े होना, सतर्क हो जाना, अनुभवी होना, मूर्ख बनना, इनमें से कोई नहीं। अब देखो, कान खड़े होना तो यानी किसी बात को लेकर सतर्क हो जाना, तो कान खड़े होना मतलब सतर्क हो जाना। अगला यहाँ पर जो प्रश्न है, मूर्ख के लिए कौन सा मुहावरा प्रयुक्त नहीं होता? मूर्ख के लिए कौन सा मुहावरा प्रयुक्त नहीं होता? देखो, अक्ल का दुश्मन, इसको मानते हैं ये मूर्ख। औंधी खोपड़ी का, यानी ये भी मूर्ख है, कहते हैं औंधी खोपड़ी की हो क्या? काठ का उल्लू, देखो यहाँ पर ये भी कहते हैं, ये भी मूर्ख के लिए। लेकिन जो आँखों का तारा, इसका मतलब होता है प्रिय होना, ठीक है, आँखों का तारा मतलब प्रिय होना। तो यहाँ पर मूर्ख के लिए कौन सा मुहावरा प्रयुक्त नहीं होता है? आँखों का तारा प्रयुक्त नहीं होता है। अगला प्रश्न है, काला अक्षर भैंस बराबर का अर्थ क्या है? काला अक्षर भैंस बराबर मतलब पढ़ा लिखा ना होना, यानी निरक्षर होना, ठीक है।
अगला यहाँ पर जो प्रश्न है, प्रश्न संख्या सोलह, इनमें से किस मुहावरे का अर्थ क्रोध से जुड़ा नहीं है? देखो, क्रोध से जुड़ा नहीं, देखो जब खून खोलता है, जब क्रोध आता है तभी खून खोलता है, ये आपको मालूम। आँखें लाल पीली करना, यानी जब क्रोध आएगा तब आँखें लाल पीली लोग करते हैं, ये सब मुहावरे ही हैं। आग बबूला होना यानी बहुत गुस्सा हो जाना, यानी बहुत क्रोधित हो जाना। नाक रगड़ना, ये क्रोध से जुड़ा नहीं है। तो यहाँ पर जो ऑप्शन सही होगा ऑप्शन नंबर डी। इनमें से कौन मुहावरे का अर्थ क्रोध से जुड़ा नहीं? तो नाक रगड़ना का अर्थ क्रोध से जुड़ा नहीं। कीचड़ उछालना मुहावरे का क्या अर्थ है? बदनाम करना, गंदा करना, सहायता करना या फिर पोल खोलना। तो यहाँ पर जो कीचड़ उछालने का अर्थ है वो है बदनाम करना। जैसे कोई को बदनाम करते हैं तो कहते हैं कि तुम कीचड़ मत उछालो मेरे ऊपर ना, तो ऐसे होता है। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न है, गाल बजाना का सही अर्थ क्या है? गाल बजाना का सही अर्थ क्या है? आपके सामने ऑप्शन बकवास करना, डींग हाँकना, गाली देना या फिर हंसना। तो गाल बजाना का जो सही अर्थ है वो है डींग हाँकना, ठीक है, लंबी लंबी छोड़ना, ये सब क्या है? गाल बजाना। अगला प्रश्न है, चाँद का टुकड़ा होना का सही अर्थ क्या है? चाँद का टुकड़ा यानी बहुत सुंदर होना, ऑप्शन नंबर सी। घी के दिए जलाना मुहावरा किस अर्थ में प्रयुक्त होता है? समृद्ध होना, प्रसन्नता व्यक्त करना, दुखी होना, भयभीत होना। देखो घी के दिए कब जलाए जाते हैं? जब कोई खुशी होती। तो यहाँ पर भयभीत होना तो बिल्कुल नहीं होगा, दुखी होना बिल्कुल नहीं होगा, समृद्ध होना भी नहीं होगा, यहाँ पर होगा प्रसन्नता व्यक्त करना। जब श्री राम जी लंका फतेह करके आए थे तो उसके वहाँ पर घी के दिए जलाए गए थे, ठीक है। तो ऐसा मानते हैं कि जब वहाँ पर विजय प्राप्त हुई तो सभी जनता, सभी प्रजा काफी ज्यादा प्रसन्न हो गई और उन्होंने अपनी प्रसन्नता व्यक्त करने के लिए घी के दिए जलाए थे। आगे देखते हैं घुटने टेकना। घुटने टेकना मुहावरे का क्या अर्थ है? घुटने टेकना यानी जब कोई हार जाता है तो वो क्या कर लेता है? वो घुटने टेक देता है। मान लो भारत और पाकिस्तान में युद्ध हो जाए तो वहाँ पर क्या होगा? पाकिस्तान घुटने टेक देगा, यानी अपनी हार मान लेगा, थोड़ा बहुत लड़ाई करके हार मान लेगा। आगे देखते हैं चिकना घड़ा होना का क्या अर्थ है? चिकना घड़ा होना का चिकना होना गलत, समृद्ध होना गलत, निर्लज्ज होना। यहाँ पर चिकना घड़ा का अर्थ है निर्लज्ज होना, यानी उसको कुछ भी कह दो उसके ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ता, समझ गए। ये होता है चिकना घड़ा। चिकना घड़ा देखना है, उस पर आप जितना भी पानी डालो वो सीधा रुकता नहीं है, सीधा नीचे गिर जाता है। तो यही मतलब है कि अगर किसी को कुछ भी बोलते रहो उसके ऊपर कोई भी फर्क ना पड़े तो वो कैसा हो गया? निर्लज्ज है, वो चिकना घड़ा है। अगला है छाती पर सांप लोटना मुहावरा किस अर्थ में आता है? यानी छाती पर सांप लोटना, इसका ये किस अर्थ में आता है? कुद होना नहीं, ईर्ष्या करना। तो यहाँ पर छाती पर सांप लौटना, यानी मतलब अगर किसी को देख के अगर कोई ईर्ष्या करता है तो उसके बारे में कहा जाता है, अरे इसको देखकर इसकी छाती पर सांप लौट गया। क्लियर हो गई बात? तो ये चीजें समझ लो। अगर कोई किसी से ईर्ष्या करता है तो वहां पर बोला जा सकता है छाती पर सांप लौट गया। आगे देखते हैं, छठी का दूध याद आना, अत्यधिक कष्टप्रद होना, दुखी होना, प्राण संकट में होना, इनमें से कोई नहीं। तो छठी का दूध याद आना मतलब अत्यधिक कष्टप्रद होना, यानी आपने देखा होगा जैसे कहीं लड़ाई हो जाती तो एक दूसरे कहते हैं कि तुझे मैं छठी का दूध याद दिला दूंगा, मतलब तुम्हें इतना मारूंगा कि तुम्हें बहुत ज़्यादा कष्ट होगा। तो यहाँ पर ये चीज़ आगे समझ में। छू मंतर हो जाना, इसका क्या अर्थ है? छू मंतर हो जाना, नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए कि इसका ऑप्शन नंबर ए सही है, ऑप्शन नंबर बी सही है, ऑप्शन नंबर सी या फिर ऑप्शन नंबर डी। देखो इन चारों में से कौन सा ऑप्शन सही है ये मैं आपको नहीं बता रहा हूँ, आप नीचे कॉमेंट में बताइए, ये आपके लिए प्रश्न है, छू मंतर हो जाना का क्या अर्थ है। अगला यहाँ पर प्रश्न है, डोरे डालना का अर्थ क्या है? प्रेम में फंसाना, दुखी करना, बांधना, फंदे में डालना। देखो कोई भी छात्र हो, डोरे डालना का तो कभी गलती नहीं कर देगा, क्योंकि बहुत कॉमन सी चीज है। डोरे डालना मतलब प्रेम में फंसाना। अगला प्रश्न है यहाँ पर, तलवार की धार पर चलना मुहावरा किस अर्थ में आता है? तलवार की धार पर चलना, नुकीला होना नहीं, कठिन कार्य करना, ईर्ष्या करना, पराजित कर देना। तो यहाँ पर तलवार की धार पर चलने का अर्थ है कठिन कार्य होना। अगला प्रश्न है, तीन तेरह होना। तीन तेरह होना सिद्धांतहीन, टाल मटोल, पराजित करना या बिखर जाना। तीन तेरह होना मतलब बिखर जाना। नाक रगड़ने का प्रयोग किस अर्थ में होता है? नाक रगड़ने का प्रयोग किस अर्थ में होता है? खुशामद करना, नष्ट करना, विनती करना या शिष्ट करना। यानी नाक रगड़ना यानी किसी से बहुत ज्यादा रिक्वेस्ट करना, विनती करना। तो ये हो गया आपका नाक रगड़ना मतलब विनती करना। अगला यहाँ पर जो प्रश्न है, नमक हराम होने का क्या अर्थ है? नमक हराम होने का क्या अर्थ है? कृतज्ञ होना नहीं, कृतज्ञ होना, ये यहाँ पर सही है। देखो कृतज्ञ और कृतज्ञ ये दोनों एक दूसरे के विलोम हैं। देखो जब भी किसी का हम एहसान मानते हैं तो वो कहलाता है कृतज्ञ होना, और जब हम किसी का एहसान नहीं मानते वो होता है कृतज्ञ होना। तो यहाँ पर नमक हराम होना यानी किसी से कुछ ले लेना और उसका एहसान भी ना मानना या उसकी मदद को मानने से भी स्वीकार ना करना, वो हो गया यहाँ पर नमक हराम होना यानी कृतज्ञ होना। ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर होगा। अगला यहाँ पर जो प्रश्न है, पीठ दिखाने का क्या अर्थ है? पीठ दिखाने का अर्थ यहाँ पर आपको बताना है, वीर होना, हार जाना, कायर होना, मूर्ख होना। तो यहाँ पर पीठ दिखाने का अर्थ है अपनी हार स्वीकार कर लेना, पीठ दिखाकर भाग जाना, यानी अपनी हार स्वीकार करके भाग लेना। तो यहाँ पर हो गया पीठ दिखाना।
देखो यहाँ पर दो ऑप्शन हो सकते हैं, कायर होना और हार जाना। देखो दोनों एक तरीके से पीठ दिखाने का अर्थ है, लेकिन अगर हम एग्जैक्ट की बात करें पीठ दिखाना का अर्थ क्या है, तो इसका मतलब है हार जाना। अगला यहाँ पर प्रश्न है पांचों उंगली घी में होना, तो इसका क्या अर्थ होगा? पांचों उंगली घी में होना यानी बहुत ज्यादा लाभ होना, अत्यधिक लाभ होना। पत्थर की लकीर का क्या तात्पर्य है? कठोर होना, कठिन होना, मिट जाना, अमिट होना। तो पत्थर की लकीर का क्या अर्थ है? अमिट होना, यानी अब इसको कोई बदल नहीं सकता। क्लियर? अब यहाँ पर कुछ लोग हो सकते हैं वो कह सकते हैं कि ऑप्शन नंबर ए यहाँ सही हो सकता है। देखो कठोर हो जाना, पत्थर की लकीर होना है, मतलब अब मैं बदलूंगा नहीं, अब मैं ऐसे ही रहूंगा कठोर। लेकिन यहाँ पर एग्जैक्ट यहाँ पर देखो ये भी दिया है अमिट हो जाना, अमिट होना यानी अब जो मैंने बात बोल दी या मैंने जो काम कर दिया अब वो उस मतलब मैं पीछे नहीं हटूंगा उससे, मतलब वो बात बदलेगी नहीं, अमिट हो जाना। अगला प्रश्न है बगले झांकना का अर्थ है होशियार होना, निरुत्तर होना, गमगीन होना, इनमें से कोई नहीं। देखो जब कोई प्रश्न किसी से पूछा जाता है, अगर मान लो उसको नहीं आता है तो वो क्या बोला जाता है मुहावरे में, बगले झांक रहा है, ठीक है, मतलब उसके पास उस चीज का उत्तर नहीं है, निरुत्तर होना। बगले झांकना का मतलब है निरुत्तर होना। फूल कर कुप्पा होना, फूल कर कुप्पा होना मतलब बहुत ज्यादा प्रसन्न होना। तो फूल कर कुप्पा हो गए मतलब बहुत ज्यादा खुशी हुई, बहुत प्रसन्न हो गए, तो फूल कर कुप्पा हो गए। क्लियर? ये कई बार आपने सुना भी होगा अपनी लोकल लैंग्वेज में। तो यहाँ पर ये मैंने आपको 35 प्रश्न करके दिखा दिए। अब जो मैंने आपसे प्रश्न पूछा था वो भी आप नीचे कमेंट में जरूर बताइएगा कि इसका क्या उत्तर होगा। ठीक है, उम्मीद करता हूँ ये सारे प्रश्न आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। और अगर कोई भी टॉपिक आपको नहीं आता है तो नीचे आप कमेंट में बताइए, हम उसका भी वीडियो अलग से आपको प्रोवाइड करा देंगे। उम्मीद करता हूं कि ये सारे प्रश्न आपको अच्छे लगे होंगे और वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी का निशान जरूर दबा लीजिए ताकि ऐसे ही वीडियो आपको लगातार मिलते रहें। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।